नमस्कार फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम बात करते हैं टोस्ट पाउच की, जो हम लोग चाय के साथ खाते हैं, उसका पाउच कैसे बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले आता है टोस्ट बारह पीस का पाउच, जिसका Structure दो टाइप में लिया जाता है, एक थ्री प्लाई का Structure और एक होता है टू प्लाई का Structure. थ्री प्लाई में हमारा बारह माइक्रोन पॉलिस्टर, बारह माइक्रोन मेटलाइज पॉलिस्टर और twenty five micron natural poly होती है। अगर इसमें थ्री प्लाई में अगर इसको बनाएंगे तो हमारा वन के जी में दो सौ सोलह पीस निकलेगा। वन के जी में कैसे पीस काउंट करते हैं उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में दिया हुआ है। फिर इसमें सेकंड है टू प्लाई में तीन सौ पैंसठ पीस बनेंगे। इसका बारह माइक्रोन पॉलिस्टर और अठारह माइक्रोन मेटलाइज बी ओ पी पी होगा। यहाँ पे मेटलाइज बी ओ पी पी इसलिए लिया है ताकि माइक्रोन अपना कम हो जाए और जो मेटलिक इफेक्ट है जो सनलाइट से बचाता है प्रोडक्ट को और हमारे प्रोडक्ट की सेल्फ लाइफ बढ़ती है तो उसका भी काम करेगा और माइक्रोन भी पतला हो जाएगा। तो इसमें बेनिफिट हो जाएगा क्योंकि वन पे वन के जी में तीन सौ पैंसठ पीस निकलेंगे टू प्लाई में और थ्री प्लाई में हमारे दो सौ सोलह पीस ही निकल रहे हैं। जो मैंने कैलकुलेशन किया है वो इस दो सौ नब्बे बाई दो सौ पचपन की साइज़ के हिसाब से किया है इसके अंदर। फिर इसका ओपन साइज है दो सौ नब्बे एम एम एंड हाइट है इसका दो सौ पचपन एम एम। फिर इसका जो KLD बनाएंगे वो फ्रंट साइड आएगा नाइन्टी फाइव एम एम। फिर साइड में आप देखते हैं कि फोल्ड होते हैं कुछ पाउच, तो यहाँ पे भी इसको फोल्ड दिया हुआ है एक साइड में thirty five M M, thirty five M M, फिर बैक साइड का forty seven point five M M plus forty seven point five M M और पंद्रह पंद्रह एम एम का इसका सीलिंग आएगा। फिर नेक्स्ट आता है इसमें टोस्ट दस पीस का पाउच, जिसका Structure हमने थ्री प्लाई में लिया है बारह माइक्रोन पॉलिस्टर, बारह माइक्रोन मेटलाइज पॉलिस्टर और twenty five micron natural poly. Three ply में हमारे दो सौ इकतालीस पीस निकलेंगे। फिर इसमें टू प्लाई में बारह माइक्रोन पॉलिस्टर और अठारह माइक्रोन मेटलाइज बी ओ पी पी, जिसमें हमारे चार सौ सात पीस निकलेंगे। फिर इसका ओपन साइज है दो सौ साठ एम एम ओपन विड्थ है, दो सौ पचपन एम एम इसका हाइट है। एंड जो इसका KLD लेंगे फ्रंट में अस्सी एम एम एंड जो साइड दोनों साइड में जो फोल्ड होगा वो thirty five thirty five M M, back side का चालीस चालीस एम एम प्लस पंद्रह पंद्रह एम एम का इसमें सीलिंग लिया है। फ्रेंड्स अगर आपको किसी भी टाइप का और डिटेल्स जानना है किसी प्रोडक्ट के बारे में तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, तो हम उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much for watching video. और हाँ फ्रेंड्स, सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल आइकन दबा के रखें ताकि जैसे ही वीडियो आता है तो आपको तुरंत अपडेट मिल सके। Thank you so much.